गुलाम नभीयादा साथ Congress Party के साथ का मलकी सादर जनाब राहूर गांदी साथ हर्याना परदेश Congress Committee की सादर मौतरमा कुमारी शेंजा साहिबा नाव जवान दीडर साथ का मेंबर पार्लिमेंट दपेदर सिगुडा साथ साथ का वजीर और हर्याना परदेश कंपेंड के मेंटी के चेर्मेन केप्टन हजे सिंग साथ साथ का वजीर और आप सबके और हम सबके उमीदवार इस कांशुंसी से चौल्डी आफ्ताव एहमत साथ इसी तरह से पुनहाना से कांग्रस के उमीदवार महमद इलिया साथ हथीन से कांग्रस के उमीदवार महमद इसराईल साथ खरोजपूर जिड़का से डॉक्टर शमसुदीद साथ गुड़गाओं से कांग्रस के उमीदवार सुबीर कटाविया साथ और एक उमीदवार हमारे यहां नहीं है पहुंच पाए हैं वो है इंजिनियर मेरुन खान साथ सोना से डॉक्टर शमसुदीन साथ और बहुत तवदाद में बुज़रगों और नवज़वान साथ ही हो आप यहां सब आज राउल गांदी जी को सुनने आए हैं मैं तो गुज़िश्टा मैं गिन रहा था के पहली तक्रीर मेरी मेवात में कब हुई थी तो आज से तर्तालीस साल पहले जब मैं यूथ कांग्रस में था तो इन गुज़िश्टा तर्तालीस बरसों में शाय दर्जनों अगर सैक्ड़ों नहीं मिटिंगे मेवात के किसी ने किसी इलाके में हुई अगले तीन चार दिनों में दी मेरी मिटिंगे मेवात में अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग उमीदवारों के हलकों में होंगी जहां मैं तफसील से बात करूँगा लेकिन आज चुम के आप सभी हलकों के लीरर्स यहां मौजूद है यह मैं मेवार्थ के अवाम से गुजारिश करना चाहता हूँ कि आज मुलक एक सियासी बहरान से गुजर रहा है इक्तिसादी बहरान से गुजर रहा है समाजी बहरान से गुजर रहा है और इन हालात हमें मुतिद्ध होकर एक होकर मुलक की सालिमियत को मुलक की एक जहती को काईम रखना है लेकिन उसके साथ साथ ही हमने आपसी भाईचारे को और मजबूत करना क्योंकि आज मुलक में जो हुकमरान पार्टी है या हर्याना में जो हुकमरान पार्टी है वो तो ना इक्तसादियत पे बरुसा रखती है ना वो तरक्की पे बरुसा रखती है ना कामकाज पे बरुसा रखती है ना डिवल्पेंट पे बरुसा रखती है ना रोजगार मौईया करने पे वो भरोसा रखती है ना वो मजदूरों को काम देने पे भरोसा रखती है और नहीं वो गरीब उनको इंसाफ देने में भरोसा रखती है और नहीं हमारी बहुत बेटियों को नियाई देने में भरोसा रखती है उसका काम सिर्फ है स्यास्सके नाम पे अवाम को बाटो, मज़ज़ की नाम पे बाटो, इलाखों के नाम पे बाटो, तबकूं के नाम पे बाटो और इस तरह से वोट असर करें मुझे अफसोस होता है कि उनकी कदम मेवात में भी पहुँचे है और मुझे अफसोस उन लीडरों से होता हमारी अपने लीडरों से जो आज भी बेजेपी में बेजेपी की इन तमाम नाकामियों के बावजूद भी बीजेपी के इन तमाम थरेबों के बावजूद भी बीजेपी के इन तमाम नापाक फर्बों के बावजूद भी फिर भी यहांक से मेवात से कुछ लोग उनकी पार्टी में अपने आपको नमाइंदा बनने के लिए मुझे ऐसे लोंग पर शर्म आती और मुझे पुरा विश्वास कि मेवाद के लोग ऐसे लोग की जमानत जबत करें ताके आएंदा मेवाद में ऐसी पार्टियू जो इंसानियत को खदम करने के लिए आगे पचार करती है और जो मुल्क को तोड़ने का काम करती है ऐसी स्यासी पार्टियू में अगर कोई जाता है तो हमेई द्वार बनने के काबिल नहीं है MLA बनने के काबिल नहीं यही मैं आज आप से बुजारश करता शेल जाजी ने अभी बताया हमारा जो मनशूर है अलेक्शन का जिस मनशूर के नाम पे हम जीत के आएंगे वो हमारी बनियाद हो जब हमारे कुछ साल पहले यहां कोमते कहीं प्रोग्राम हमने किये सोनिया जी जब आई थी तो पचास हजार के करीब हमारे मेवाद की बेहने थी हमने औरतों और लड़कियों से मतलिक मुल्की पेमाने के बहुत सारे प्रोग्राम यहां शुरू किये थी जब मैं हेल्थ मेंसर था और वो प्रोग्राम हिंदुस्तान भर में आज चल रहे हो यहां हुड़ा साब के वकित में मेडिकल कामबा कॉलेज बना बहुत अरसे से वो मांग थी मेडिकल कॉलेज की नर्सिंग कॉलेज बने आज भी हमने वादा किया कि हमारा द्यान तालीम की तरफ होगा हमारा द्यान सहत की तरफ होगा हमारा द्यान बेकारी को खदम करने की तरफ होगा हमारा काम बेरुजगारी को खदम करने की तरफ होगा, हमारा काम जहलत को खदम करने का होगा और ये चुमुक विकास के लिए आपने कांग्रस को साथ देना मैं आपका बहुत बहुत शुक्र यादर करता हूँ कि पार्लिमेंट के एलेक्षन में मेवार्त में तकरीबन 90 पीसदी वोर्ट हर कांग्रस पार्टी को आए है उसके लिए मैं आपका बहुत मश्गूर और हर असमली कांग्षन सी से हम पार्लिमेंट के एलेक्षन में यहां से जुमुद जीते है मुझे उसी तरह भुश्वास और भरोसा है आप पर कि इस एलेक्षन में भी उसी शिदद से और उसी महनत से और उसी लगन से आप इन तमाम मीदवारों के जिनके मैंने नाम लिए और आसपास के जो मीदवार है जिनके मैंने शायद नाम नहीं लिए और वहां आपका जो रसूख है उस रसूख को भी आप इस्तवाल कीजिए और इन्हें कामिया बनाएए और कांगरस की हुक्मत बनाएए इन्ही इन्फास के साथ मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया दा करता हूँ खुदा आफिस, सलावालेकूम, जैहिन